हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में चैप्टर नंबर 3.2 कंप्लीट कर लिया था, तो आज के वीडियो में हम 3.3 कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें आ, सिर्फ तीन ही क्वेश्चन हैं और तीनों क्वेश्चन हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो है निम्नलिखित संख्याओं के मौसम अभाज्य गुणनखंड द्वारा ज्ञात करें। तो यहाँ पे 24 और 36 दिया गया है, तो 24 और 36 का अभाज्य गुणनखंड द्वारा मौसम यानी एच सी एफ निकालना है। तो 24 का आप एलसीएम ले लेंगे और 36 का भी एलसीएम ले ले लेंगे। 24 का जब हमने एलसीएम लिया तो इतना आ गया दो गुना दो गुना दो गुना तीन, और 36 का एलसीएम लेने पे इतना आ गया दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, ठीक है। और यहाँ पे जो हमने लिखा है, मैंने इसी से जो इसमें सेम है वही मैंने यहाँ पे लिखा है। जैसे आप देख सकते हैं दो और दो यहाँ है, इन दोनों में है, इसलिए हमने यहाँ पे दो लिखा। फिर दो और दो इन दोनों में है तो हमने यहाँ पे दो लिख दिया। फिर तीन और तीन इसमें है तो हमने यहाँ पे तीन लिख दिया, ठीक है। तो और ये दो और तीन जो है ये दोनों अलग अलग है, इसलिए हमने यहाँ पे इसे नहीं लिखा है, सिर्फ हमने इसे लिखा है, इस दो को और इस दो को और इस तीन को। और यहाँ दो दो है, लेकिन हमें यहाँ पे इन दोनों के बदले में एक ही लिखना है, ठीक है। तो दो गुना दो गुना तीन, इन दोनों को गुना करने पे बारह आ गया, तो इसका चौबीस और छत्तीस का एच सी एफ बारह हो गया। तो इसी तरह से बी नंबर का भी बनाएंगे। बी नंबर में है चालीस और साठ, तो चालीस का जब हमने अभाज्य गुणनखंड निकाला तो इतना आया और साठ का अभाज्य गुणनखंड इतना आ गया, ठीक है। तो इन दोनों में भी हम वही चीज़ करेंगे, जैसे यहाँ पे दो और दो इन दोनों में है तो हमने इन दोनों को ले लिया, फिर यहाँ भी सेम है तो हम इन दोनों को ले लेंगे और पाँच इन दोनों में सेम है तो हमने दो इन दोनों के बदले एक दो लिया और फिर इसके बदले एक और फिर इसके बदले एक, तो दो गुना दो गुना पाँच, तो इन दोनों को जब हमने गुना किया तो बीस आ गया। तो चालीस और साठ का जो एच सी एफ है वो बीस हो गया, ठीक है। दोस्तों हम यहाँ पे बीस और पचास है, तो बीस का भी हमने यहाँ पे इसका गुणनखंड निकाल लिया और पचास का भी निकाल लिया। तो इन दोनों में जो सेम है वही हमने यहाँ पे लिख दिया। यहाँ पे दो इन दोनों में है और पाँच इन दोनों में है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे दो गुना पाँच लिख दिया और इसका एच सी एफ दस आ गया। और डी नंबर में है चार और बारह, तो चार का अभाज्य गुणनखंड दो गुना दो हो गया और बारह का अभाज्य गुणनखंड दो गुना दो गुना तीन। तो जब इन तो इन दोनों में जो जो सेम है वही हमें यहाँ पे लिखना है। तो इन दोनों में सेम है दो और दो, तो दो गुना दो चार हो गया, तो इसका एच सी एफ जो है वो चार हो गया।
दोस्तों यहाँ पे ई नंबर में है बारह, बहत्तर और चौरासी। तो हमने इसका भी गुणनखंड निकाल लिया और और फिर इन तीनों में जो भी सेम है वही हमने यहाँ पे लिख दिया। तो इन तीनों में दो सेम है तो हमने यहाँ पे दो लिखा और फिर यहाँ भी दो सेम है तो हमने यहाँ दो लिख दिया। और फिर आप देखिए यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है और यहाँ पे भी तीन है। तो यहाँ पे तीनों में तीन है तो इसलिए हमने यहाँ पे एक तीन लिख दिया। और फिर हम इन तीनों को गुना करेंगे तो बारह आ गया तो तो बारह बहत्तर और चौरासी का एच सी एफ़ बारह आ गया। एफ़ नंबर का भी इसी तरह से बनेगा, सत्तर, एक सौ पाँच और एक सौ पचहत्तर। जब हमने इसका अभाज्य गुणनखंड निकाला तो इतना आया। और इन तीनों में जो भी सेम है उसे हम, हमें यहाँ पे नीचे लिख देना है। यहाँ पे पाँच सेम आ रहा है तो हमने पाँच को लिख दिया और फिर सात सेम आ रहा है तो हमने यहाँ पे सात को लिख दिया। पाँच गुना सात पैंतीस हो गया तो इसका एच सी एफ़ पैंतीस हो गया। तो चलिए हम सेकंड नंबर का क्वेश्चन बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पे सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, निम्न का मौसम क्या है, यानी यहाँ पे आपको एच सी एफ निकालना है। यहाँ पे दिया गया है दो क्रमागत संख्याएँ, मैंने यहाँ पे एक और दो लिया है, आप यहाँ पे दो या तीन भी ले सकते हैं या फिर तीन या चार भी ले सकते हैं। तो आप कोई भी अगर दो क्रमागत संख्या लेते हैं तो उसका जो एच सी एफ है वो एक आएगा, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो तो बी नंबर का जो क्वेश्चन है यहाँ पे है दो क्रमागत सम संख्याएँ, तो मैंने यहाँ पे लिया है दो और चार। तो जब आप दो और चार का एच सी एफ लेंगे तो यहाँ पे इसका एच सी एफ जो आएगा दो आ जाएगा। कैसे? जैसे यहाँ पे दो, जैसे हमने यहाँ पे लिखा दो, तो इसका अभाज्य गुणनखंड द्वारा आप निकाल के देख लीजिए दो गुना एक, ठीक है, इसका गुणनखंड दो गुना एक हो गया। और फिर चार का जब हम अभाज्य गुणनखंड द्वारा निकालेंगे तो चार, चार का हो जाएगा दो गुना दो। तो इसका एच सी एफ हमें कैसे लेना है, जैसे यहाँ पे दो, इन दोनों में दो सेम आ रहा है तो इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा दो। इसके अलावा इसमें कुछ भी और सेम नहीं आ रहा है। तो दो क्रमागत सम संख्याओं का एच सी एफ हो गया दो, और दो क्रमागत विषम संख्याएँ, तो मैंने यहाँ पे तीन और पाँच लिया है। तो आप किसी भी क्रमागत, दो क्रमागत विषम संख्याओं को आप लेते हैं और उसका जब आप एच सी एफ निकालेंगे तो एच सी एफ एक आएगा, ठीक है। तो तीन और पाँच का एच सी एफ एक आ गया। तो चलिए हम तीसरे नंबर का क्वेश्चन बनाते हैं। यहाँ पे तीसरे नंबर का क्वेश्चन है, निम्न का मौसा अभाज्य गुणनखंड द्वारा ज्ञात करें। आ, लेकिन यहाँ पे थोड़ा उससे अलग है। यहाँ पे आप एक नंबर का देखिए कि चार और पंद्रह है, तो चार का पहले हमने गुणनखंड निकाला है, चार का गुणनखंड फिर पंद्रह का गुणनखंड। लेकिन यहाँ पे आपको जो विषम संख्या है, जैसे यहाँ पे पंद्रह जो है वो क्या है? विषम संख्या। तो विषम संख्या को हमें यहाँ पे लेना है और यहाँ पे देखना ये है कि इसका जब गुणनखंड हमने निकाला तो यहाँ पे तीन और पाँच आया तो यहाँ पे ये देखना है कि तीन और पाँच का सार्व गुणनखंड क्या है। तो तीन और पाँच का एक के अलावा कोई और सार्व गुणनखंड नहीं है तो इसलिए चार और पंद्रह का मौसव एक होगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बी नंबर का क्वेश्चन है आठ और नौ, तो आठ का हमने यहाँ पे गुणनखंड निकाला है, तो आठ का गुणनखंड और नौ का गुणनखंड, तो यहाँ पे हमने नौ का जो गुणनखंड है क्या आया, तीन गुना तीन, तो तीन का एक के अलावा कोई और सार्व गुणनखंड नहीं है। सार्व गुणनखंड, सार्व गुणनखंड का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे, मैंने पहले भी आपको बताया है कि सार्व गुणनखंड क्या होता है। तो यहाँ पे आठ और नौ का मौसव एक होगा, क्योंकि तीन का एक के अलावा कोई सार्व गुणनखंड नहीं है, इसलिए आठ और नौ का एच सी एफ एक हो, एक हो जाएगा। सी नंबर में है चार और तेरह, तो चार का गुणनखंड दो गुना दो हुआ और तेरह का गुणनखंड एक गुना तेरह, तो एक और तेरह का एक के अलावा कोई और सार्वगुणनखंड नहीं है। यहाँ पे एक और तेरह जो है वो तेरह का गुणनखंड है, एक और तेरह का एक के अलावा कोई सार्वगुणनखंड नहीं है, इसलिए चार और तेरह का मौस यानी एच सी एफ एक हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा chapter number three point three complete हो चुका है, तो हम आगे के वीडियो में थ्री पॉइंट फोर स्टार्ट करेंगे। और दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स, एंड प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। एंड जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।